Madhya Pradesh हाईकोर्ट की ग्वालियर खंडपीठ ने एक महत्वपूर्ण फैसले में निर्देश दिए हैं कि किसी भी आरोपी की गिरफ्तारी मात्र से उसे दोषी नहीं ठहराया जा सकता है। इसके अलावा गिरफ्तारी होने पर पुलिस की जो आम प्रक्रिया होती है, उसके तहत गिरफ्तारी के आधार पर ही उसका सोशल मीडिया या अन्य समाचार पत्र पत्रिका में फोटो भी प्रकाशित नहीं किया जाएगा। हाईकोर्ट ने उसके लिए 2014 के पुलिस महानिदेशक Madhya Pradesh के नोटिफिकेशन को भी रद्द करने के आदेश दिए हैं।
ग्वालियर के व्यवसायी अरुण शर्मा ने हाईकोर्ट की ग्वालियर खंडपीठ में एक याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने एक महिला की शिकायत पर कि वे दुकान का लंबे समय से किराया नहीं दे रहे हैं। उस शिकायत के आधार पर ग्वालियर पुलिस ने 25 जुलाई 2000 को अरुण शर्मा को दुकान से गिरफ्तार करके थाने ले गई थी और उसके फोटो में भी सोशल मीडिया पर डालने के साथ मीडिया को जारी कर दिए थे। याचिकाकर्ता को आदतन अपराधी बताया गया था। इस मामले की शिकायत याचिकाकर्ता ने एसपी ग्वालियर को की थी, जिसमें जांच में पाया गया था कि याचिकाकर्ता आदतन अपराधी नहीं है और ना ही पूर्व में उनके खिलाफ कोई मामले दर्ज है, जिसके आधार पर याचिकाकर्ता ने हाईकोर्ट में एक अवमानना याचिका दायर की थी, जिसमें कहा गया था कि आरोपी की गिरफ्तारी के साथ ही उसकी सार्वजनिक छवि को धूमिल किया गया है। लेकिन कोर्ट में डीजीपी Madhya Pradesh के 2014 के आदेश का हवाला देते हुए इस प्रक्रिया को जायज ठहराया था, जिसे अब हाईकोर्ट ने निरस्त कर दिया है।
हाईकोर्ट ने एक डायरेक्शन दिया, किस तरह का डायरेक्शन है, क्या कहा है?
इस प्रकरण में पुलिस की अधिकारिता जो दीवानी प्रकरणों में बढ़ती जा रही है, उस पर कोर्ट ने टिप्पणी की है। कोर्ट का कहना है कि किराएदारी वाले विवादों में जहां की एमपी एकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट के तहत प्रावधान है, जहां पुलिस ऐसे केसों में इंटरफेयर नहीं कर सकती है। दूसरा मुद्दा इसमें यह है कि पुलिस के द्वारा जो दैनिक सोशल मीडिया के द्वारा किसी भी अभियुक्त या फरियादी का फोटो छापा जाता है, उस पर उच्च न्यायालय ने रोक लगाने के लिए आदेश पारित किया है। अब आज के बाद कोई भी पूरे Madhya Pradesh में डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को निर्देशित किया गया है कि समस्त पुलिस अधीक्षक को सूचित करें कि किसी भी प्रकार से अभियुक्त या फरियादी का फोटो प्रकाशन न कराया जाए, ना ही सोशल मीडिया में प्रकाशित किया जाए।
ये घटनाक्रम क्या हुआ था, किसके बाद?
इसमें एक अरुण शर्मा बौड़ापुर पर किराने की दुकान करते हैं। उनका मकान मालिक से किराएदारी का विवाद था। मकान मालिक ने थाने में शिकायत की कि किराया जमा नहीं किया रहा है, तो इसमें सब इंस्पेक्टर और थाना प्रभारी द्वारा उसकी दुकान पर जाकर सामान खाली कराया गया और उस सामान को उसकी दुकान को खाली कराने के लिए जबरदस्ती उस पर दबाव बनाया गया। तत्पश्चात एसपी साहब द्वारा इंटरफेरेंस करने पर उसका आधा सामान वापस किया गया। उसके बाद पंद्रह दिन बाद अरुण शर्मा को थाने में लाया गया और उसका फोटो सोशल मीडिया पर यह कहते हुए प्रकाशित किया गया कि यह पाँच हज़ार रुपये का आरोपी है। तत्पश्चात एसपी साहब द्वारा जांच की गई तो वह बेगुनाह पाया। तत्पश्चात उसे छोड़ दिया गया। इसके अगेंस्ट में हमने उच्च न्यायालय में याचिका प्रस्तुत की थी, जिसमें कि एसपी साहब ने टीआई महोदय के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए उन्हें लाइन अटैच किया, लेकिन उसको तीन दिन बाद फिर थाने में पदस्थ कर दिया। तब उच्च न्यायालय ने इस बात को गंभीरता से लेते हुए निर्णय पारित किया है कि उनके विरुद्ध जिन्हें कि दीवानी प्रकरण में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं था, उसके विरुद्ध पुलिस ने क्या कार्रवाई की और ऐसे फरियादी जिसको कि इन्होंने मुलजिम बनाकर प्रकाशित किया, उसके कंपनसेशन के लिए कौन जिम्मेदार है, इस पर अभी सुनवाई होना है। नौ तारीख को प्रकरण नियत है उसके लिए।
इस फैसले के आने के बाद से उन लोगों को राहत मिलेगी जिनको पुलिस किसी भी शिकायत के आधार पर गिरफ्तार कर लेती है और उनके फोटो सोशल मीडिया पर सार्वजनिक कर देती है, जिससे उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा धूमिल होती है। ग्वालियर से सनी गांगुली की रिपोर्ट।